दिलादे घर दिलादे घर तो जैसे कि आप सुन सकते हो दिलादे घर देन उसके बाद वो बेसलाइन आ रही है तिंग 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 कि आप प्लक के जो पैटन्स हैं उसको कैसे बनाओगे इन फाक्ट दो वीडियो थी एक नहीं थी सो डिस्क्रिप्शन में दोनों वीडियो का लिंक मिल जाएगा जाके उन वीडियो को चेक आउट कर सकते हैं आप लोग सो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग बेसलाइन को क्रियेट करेंगे अपने ट्राक्स के लिए ये कॉमेंट वैसे मिरको वहीं पे आया था प्लक्स वाली वीडियो पे सो विदाउट एनी फॉर्दर डिले सीधा चलते हैं एफफवल स्टूडियो पे हम आचुके हैं एफफवल स्टूडियो में ये मेरा सेम प्रोजेक्ट है जहां पर मैंने आपको प्लक्स कैसे डिजाइन करें इसके बारे में बताया था तो एक बार ही हम सबसे पहले प्लक् और सिरफ प्लक्स हैं हमारे पास अब यहां पर बेसलाइन कैसे क्रियेट करेंगे तो बेसलाइन क्रियेट करने का कोई भी एक पर्टिकुलर मेथड नहीं है कि सिरफ ऐसे ही आप बेसलाइन को क्रियेट करोगे बेसलाइन को आप किसी टाइप से भी बना सकते हो यह डिबें पर बोलते हैं कि आप सुन के बनाओ यहां फिर अपने song के recording बनाओ, आप अपने recording बनाओ बट आपको एक base चाहिए होगा base इस मेरा मतदलब है step आपको चाहिए होगा so यहां पर मैं आपको बेसिक step बताने वाला हूँ, to अगर आपने मेरा पेला वीडियो देखा है, तो वहाँ पर हमने plugs डिजाइन करेते हैं, एक बर ही मैं आपको pattern भी दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर यह pattern थोड़ा से different है, यह ज़स्ट मैंने इस project के लिए बनाया है, एक बर ही सिरफ pattern सुनते हैं, तो जैसा कि आप सुन सकते हो, simple सा pattern है, यहाँ पर अब इसमें base add करनी है, तो मैं क्या काम करता हूँ, यहाँ पर ना इसको थोड़ा सा मैं extend कर देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर same plugs लगा लेते हैं, एक new pattern ड्रॉ करते हैं, यहाँ पर हम इसको name देदेंगे, base line, अब मैं यहाँ पर लगाता हूँ, अब मैं क्या काम करता हूँ, मैं plugs पर जाता हूँ, यह जो मेरे यहाँ पर notes है, मैं सब को copy कर लेता हूँ एक बरी, वापस आता हूँ, इस वाले pattern पर, यहाँ पर अब मैं add करूँगा, base के लिए कोई भी एक VST plugin, यहाँ पर मैं nexus कर लेता हूँ, because nexus जादा easy है, अच्छे presets भी आपको मिल जाते हैं, मैं यहाँ पर बहुत ही basic preset ले रहा हूँ, basic sign, जैसा कि आप देख सकते हो, sound आप सुनोगे यहाँ पर, तो बहुत ही basic होगी, so यह जो base का, यहाँ पर preset लिया है, यह kind of आप sub-base इसको बोल सकते हो, so इसको करते हैं, close, nexus, piano roll, and यहाँ पर हम वो जो pattern हमने copy करा था, उसको कर देंगे paste, अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो उपर के notes हैं, वो सारे मैं हटा दूँगा, सिरफ मुझे नीचे के notes चाहिए, अब आप सोच रहे हो कि यह मैंने कैसे select करा, तो मैंने अपने keyboard पर प्रेस करा है, control, plus shift, और साथ मैं अपने left mouse click से, यह मैंने select कर लिया है, इसको कर देते हैं delete, अब यहाँ पर हमारे पाँ सिरफ base notes आच चुके हैं, एक पर ही सुनते हैं हम, pattern mode पर, so, यहाँ पर जैसा कि आप सुन सकते हो, base वाला feel आ ही नहीं रहा है, तो मैं अपने keyboard पर प्रेस करूँगा control, और यहाँ से इसको select कर लूँगा, then उसके बाद इसको ले जाऊँगा नीचे octave पर, यह अभी है F6 पर, F5 सुनते हैं, अभी भी अच्छा sound नहीं कर रहा है, तो इसको और नीचे ले जाते हैं F4 पर, यहाँ पर आ चुका है, अब सुनते हैं एक बरी, तो जैसा कि आप सुन सकते हो, यहाँ पर वो base वाली feel आ रही है, तो अब मैं क्या करूँगा, simply यहाँ पर जाएंगे piano role पे, और अभी एक बरी सुन के देखते हैं, तो जैसा कि आप सुन सकते हो, यहाँ पर हमने base आड़ कर लिये, तो simple सा इसका मतलब है, जिस तरीके से आप plucks के pattern आपने draw करे हैं न, आप same notes अपनी base पर भी copy कर सकते हो, यहाँ पर आप एक काम और कर सकते हो, यह जो first note यहाँ पर हमने base में नहीं लिया है, इसको हम यहाँ पर add कर देंगे, so that एक थोड़ा सा अच्छा feel आ जाए, यहाँ पर आप single note इस टाइप से कर सकते हो, यहाँ फिर थोड़ा सा इसको stretch कर सकते हो, हर beat के first step पे हम इस तरीके से लगा देंगे, volume इसकी काफी ज़ादा है, so volume थोड़ी से मैं down कर लेता हूँ, so that एक थोड़ा सा सुनने में अच्छा feel आ जाए, and मैं आपको recommend करूँगा कि please, यह जो वीडियो है आप अपने headphones पे देखे, I mean सुने, so यहाँ पर apply करते हैं, अब यहाँ पर मैंने आपको basic step बताया है, एक चीज जोर होती है, इसको ना side chain भी करना होता है, वैसे side chain के उपर मैं already video बना चुका हूँ, आपको description में link मिल जाएगा, फिलाल मैं अभी जल्दी से इसको side chain कर लेता हूँ, अब एक बारी फिर से सुनते हैं, इसी तरीके से आप भी अपने tracks में इस type के patterns base के create कर सकते हो, same as a plug, थोड़ा सा different होगा, बट इसका मतलब यह नहीं है कि आपको हमेशा ऐसा ही करना है, song के जो portions होते हैं, like verse, chorus, वो different होते हैं, सो एक तरीके का pattern और है, जो कि use होता है, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ, अब यहाँ पे मैंने दो pattern और add कर लिये हैं, एक piano and second है pad, एक बारी सुन के देखते हैं, chord progression मेरा same है, बट यहाँ पे जो मेरा notes है, जो note placement है, वो different है, आपके track में हमेशा एक सा sound नहीं रहेगा, मतलब कभी intro, verse, chorus, different चीजें होंगी आपके songs में, so आपको ऐसा नहीं है, हमेशा ही यह जो bass का pattern है, यहाँ पे लगा देना है, अगर हम इसको एक पर ही सुनते हैं, तो यहाँ पे जैसा कि आप सुन सकते हो, वो सुनने में इतना अच्छा नहीं लग रहा है, so इस चीज के लिए आप के use कर सकते हो, same जैसा हमने pianos and pads में हमने जो pattern लिया है, like आप देख सकते हो, यहाँ पे just simple सी chords हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे वाले जो notes हैं, उसको कॉपी कर लेते हैं, ctrl-c से copy, then उसके बाद new pattern create करते हैं, and यहाँ पे add करते हैं, sub, and यहाँ पे मैं इसको paste करूँगा, pattern open करूँगा, and same, मैं इस पे जाऊँगा, यह जो nexus हमने लिया था, bass का preset, यहाँ पे right click, piano roll, and यहाँ पे मैं कर दूँगा, paste, F6 है, तो इसको नीचे कर देंगे, F4, और एक बरी सिरफ bass सुनते हैं, एक बरी, तो जैसे कि आप सुन सकते हो, यहाँ पे just straight notes play हो रहे हैं, लेकिन अगर, अब हम इसको साथ में सुने, तो देखते हैं, क्या feel आता है, तो जैसे कि आप सुन सकते हो, यहाँ पे यह जो pattern है, यह suit कर रहा है, यह compliment कर रहा है हमारे pianos को और pads को, so bass lines के लिए आप हमेशा देखो, जो आपके instruments हैं, बाकी के instruments हैं, वो कैसे play हो रहे हैं, कैसे आपने draw करा है, उनहीं से compliment करो, अपनी bass को, और आपकी जो bass lines है, काफी अच्छी sound करेंगी, और आपके track में एक वो weight लेकर आएंगी, यहाँ पर मैं एक और चीज़ बता देता हूँ आपको, हमेशा ऐसा नहीं है, कि यह जो मैंने आपको दो patterns बताए हैं, यह फिर दो tricks बताए हैं, इसी type से आप bass lines बनाओगे, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, कि आपको और instruments देखने हैं, कि वो कैसे sound कर रहे हैं, उनका pattern कैसा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे गाने हैं, जो start ही सिर्फ bass line से होते हैं, एक बरी मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर मैंने क्या करा है, यह जो bass का पहले pattern बनाया था, bass line का, सिर्फ उसको लिया है, एक बरी सिर्फ इसको सुनते हैं, सो यह थोड़ा सा fast है, इसको थोड़ा सा slow करने के लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर कुछ elements आप हटा सकते हो, कुछ notes हटा सकते हो, इस जगा पर आप अपने कुछ effects को introduce कर सकते हो, सो इस type से भी आप कर सकते हो, अगर आप चाहूं, यहाँ पर आप notes के साथ भी play कर सकते हो, basically यहाँ पर आपको एक rhythm बनानी है, एक हलकी सी melody type आप बना सकते हो, कि कैसा आपका song स्टार्टिंग में play करे, तो इस type से आप अपने bass lines के साथ rhythms को create कर सकते हो, अब यहाँ पर एक काम करते हैं, आपको एक छोटा सा example में बता देता हूं, सो यहाँ पर एक पर ही मैं एक song प्ले करता हूं, थोड़ा सा ही play करूंगा, तो जैसे कि आप सुन सकते हो, दिला दे घर देन उसके बाद वो bass line आ रही है, तिंग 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 तिंग, अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहाँ पर अगर हम अभी play करें, तो यहाँ पर क्या है, हमारा जो tempo है, tempo हमारा 128 है, एंड जो अभी मैंने गाना play करा था, उसमें tempo था slow, तो अगर हम इसको slow करते हैं, 110 पर लेकर आते हैं, अब एक पर ही सुनते हैं, तो आप सुन सकते हो, थोड़ा सा और वो slow हो गया है, लेकिन जो चंदीगर गाना था, उसमें और slow था, तो इस टाइप से आप create कर सकते हो, अपने सॉंग्स में bass line, एंड bass line काफी जादा interesting लगती है, जो track अभी मैंने यहाँ पर play किया था, description में link मिल चाएगा, आप जाके उस track को सुनोगे न, तो उसमें bass lines काफी powerful है, एंड वो बहुत अच्छे तरीके से use हुई है, एंड अगर मैं यहाँ पर slow tempo पर इसको सुनता हूँ, तो एक बारी सुनके देखते हैं कि क्या feel आता है, एंड अगर हम यह section सुने, low tempo पर, तो जैसा कि आप सुन सकते हो, low tempo पर भी आपके जो यहाँ पर यह patterns हैं, वो काफी अच्छे सुनाई दे रहे हैं, तो यह भी एक तरीके से आप decide करोगे, आपका tempo आपके track के लिए, सो आप यह बोल सकते हो कि जो आपका feel है, song का feel है, वो depend करता है आपके tempo पर भी. I hope यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो वीडियो कर देना like, चानल को कर देना subscribe, अगर आपके मन में कोई भी doubts हैं या queries हैं, सो comment section खुला है, आप मेरे से पूछ सकते हो, फिलाल आज के लिए इतना ही, मैं मलता हूँ आपसे बहुत जल्दी next वीडियो में.